गुड में क्लास नाइन टेंथ के प्यारे बच्चों, आज हम लोग ग्रामर की शुरुआत करेंगे और ग्रामर में आपका सेक्शन ए रीडिंग सेक्शन की शुरुआत करेंगे और रीडिंग सेक्शन में आपको 10 अनसीन पैसेज करवाने वाले हैं। मतलब आज आपकी 10 अनसीन पैसेज की श्रृंखला की शुरुआत होगी और इसमें आज हम लोग अनसीन पैसेज नंबर वन को देखेंगे, मीन्स पहले अनसीन पैसेज को कवर करेंगे। और आज का जो अनसीन पैसेज आपको करवाने वाले हैं, ये अनसीन पैसेज आपका यूपी बोर्ड 2022 के एएम सेट में आया हुआ अनसीन पैसेज है और इस 10 अनसीन पैसेज की श्रृंखला से आपकी बोर्ड परीक्षा में 10 नंबर पक्के होने वाले हैं। तो इसलिए अब से जितनी क्लासेस आपको दी जाएंगी आप हर एक क्लास को अटेंड करोगे, किसी भी क्लास को आप मिस नहीं करोगे। और ये class free plus paid batch दोनों बच्चों के लिए कंबाइंड क्लास है और अब लगातार शाम साढ़े छह बजे दोनों बच्चों की कंबाइंड क्लासेस चलने वाली हैं। तो इसलिए अब सभी प्यारे बच्चे जो है शाम साढ़े छह बजे अपनी उपस्थिति दर्ज कराना नहीं भूलेंगे। और पेड क्लास के बच्चे ध्यान दें, इसका पीडीएफ आपको क्लास के तुरंत बाद पेड क्लास के ग्रुप में प्रोवाइड कर दिया जाएगा, तो इसलिए पेड क्लास के बच्चे पीडीएफ के लिए बिल्कुल परेशान नहीं होंगे। अब जल्दी से हम लोग आज की क्लास से कनेक्ट होते हैं। तो क्लास पे चलने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और क्लास नाइन टेंथ के हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर कर दें। आप अच्छे यहाँ पर देखिए आपका जो है सेक्शन ए रीडिंग सेक्शन का पहले सिलेबस लिखे हुए हैं, आपको पहले समझा देते हैं कि किस तरह से रीडिंग सेक्शन में प्रश्न पूछा जाएगा, कैसे आपको करने हैं, कैसे आपको करवाएंगे, उसके बारे में विस्तार से समझा देंगे। उसके बाद आपको जो है आज की क्लास की तरफ मतलब अनसीन पैसेज नंबर वन की तरफ आपको लेकर के चलेंगे। आप अच्छे यहाँ पर देखिए आपका सेक्शन ए रीडिंग सेक्शन, उसके आगे देखिए आपका टेन मार्क्स लिखा गया है, मतलब आपका रीडिंग सेक्शन से कितने नंबर का प्रश्न बनने वाला है, दस नंबर का प्रश्न बनने वाला है। और दस नंबर का प्रश्न कैसे बनेगा, यहां पर देखिए आपका पहला पॉइंट लिखा गया है one short passage followed by three MCQs, मतलब एक छोटा सा अनसीन पैसेज होगा, उस अनसीन पैसेज के आधार पर थ्री एमसीक्यूज मतलब तीन एमसीक्यूज प्रश्न बनेंगे। एमसीक्यूज मतलब हो जाएगा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, तीन प्रश्न बनेंगे और प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का होगा, तीन प्रश्न है तो मतलब तीन नंबर का हो गया। मतलब पहला अनसीन पैसेज के पहले अनसीन पैसेज के आधार पर आपके थ्री एमसीक्यूज क्वेश्चंस बनेंगे और प्रत्येक प्रश्न जो है एक नंबर का मतलब तीन नंबर का आपका ए हो गया। ये भी आपका पहला अनसीन पैसेज हो गया। अब दूसरा पॉइंट देखिए इसमें लिखे हुए हैं one passage followed by three very short answer type question, मतलब एक जो है और अनसीन पैसेज है, उस अनसीन पैसेज के आधार पर तीन very short answer type question बन, बनेंगे and one vocabulary based question और एक वोकैब के आधार पर प्रश्न बनेगा। मतलब तीन प्रश्न very short answer type question होंगे और एक आपका वोकैब के आधार पर प्रश्न होगा। और ये जो तीन प्रश्न very short answer type question होंगे, प्रत्येक प्रश्न दो नंबर के होंगे। तीन प्रश्न है तो मतलब छह नंबर का आपका ये हो गया very short answer type question. और इसके बाद एक प्रश्न आपका वोकैब के आधार पर बना हुआ है, तो वोकैब के आधार पर एक प्रश्न बना हुआ है तो वो कितने नंबर का होगा, एक नंबर का होगा। तो मतलब छह एक सात नंबर आपका जो सेकंड अनसीन पैसेज हो गया, इस अनसीन पैसेज से सात नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। तो भैया आपका रीडिंग सेक्शन में दो अनसीन पैसेज हो गया, पहला अनसीन पैसेज तीन नंबर का और दूसरा अनसीन पैसेज सात नंबर का। तो इसलिए आप दो दो अनसीन पैसेज का सामना करने के लिए बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। और भैया अब हम आपको कैसे करवाएंगे तो सिलेबस आपको बता दिए, आपको कैसे करवाएंगे इसके बारे में भी बता देते हैं। तो प्यारे आपका जो सेकंड ये सात नंबर वाला है, इस सात नंबर वाले की सात क्लास आपको देंगे। अब भैया सात नंबर का है तो सात ही क्लास देंगे ना, और सात क्लास इसलिए दे रहे हैं क्योंकि पिछले सेशन में जो है 2022 का सात पेपर हुआ था, मतलब सात पेपर का सेट बना हुआ था। पेपर तो आपका एक ही इंग्लिश का हुआ था, लेकिन इसका सात सेट था। सभी सातों सेटों के अनसीन पैसेज को आपको करवाने वाले हैं, तो इसलिए आपको सात अनसीन पैसेज इस सेकंड वाले आधार, सेकंड वाले अनसीन पैसेज के आधार पर करवाएंगे। और जो है ये जो पहला अनसीन पैसेज है इसके आधार पर आपको तीन तीन अनसीन पैसेज करवाएंगे। तीन नंबर का है तो भैया तीन अनसीन पैसेज करवाएंगे। और ये पूरी तरह से इस बार नया आया, आया हुआ है, इसके पहले इस तरह से नहीं होता था। इस तरह से आपका एमसीक्यूज जो है अनसीन पैसेज के आधार पर एमसीक्यूज नहीं बनते थे। ये आपका पूरी तरह से नया आया हुआ है, तो इसलिए इसमें आपको कोई जो है पुराने ईयर का मतलब जो है प्रीवियस प्रीवियस ईयर का आपको पेपर नहीं मिलेगा। तो इसे तीन पैसेज हम आपको अपनी मन से करवाएंगे, मतलब सात के बाद जो तीन पैसेज आपको करवाएंगे वो आपको अपनी मन से करवाएंगे। तो इस तरह से दस अनसीन पैसेज से आपका पूरा दस नंबर पक्का कर देंगे, इस बात की गारंटी लेते हैं। बस आप जो है सभी क्लास को ध्यान से आज से अटेंड करना शुरू कर दोगे। अब भैया हम लोग आगे चलते हैं, आज की क्लास की तरफ बढ़ते हैं। आपका जो है कौन सा अनसीन पैसेज करवाएंगे आप समझ गए होंगे। अब भैया यहाँ पर देखिए आपका 2022 पेपर का आपको अंग्रेजी 2022 अंग्रेजी नया पाठ्यक्रम लिखा दिख रहा होगा, ठीक है। अब जो है यहाँ पर देखिए आपका ये पेपर का सेट कौन सा है, 817 एम, मतलब एम वाला ये सेट है। और इस पेपर सेट के आधार पर देखिए आपका सेक्शन ए देखिए, देखिए, देखिए ऊपर लिखा गया है और रीडिंग सेक्शन लिखा गया है। उसके बाद देखिए क्या लिखा गया है, रीड द फॉलोइंग पैसेज, मतलब इस पैसेज को पढ़िए केयरफुली मीन्स ध्यान से पढ़िए, एंड आंसर द क्वेश्चंस और प्रश्नों का उत्तर दीजिए, गिवन बिलो it means जो नीचे दिए गए हैं। उसके बाद जो नीचे प्रश्न दिए गए हैं उन प्रश्नों का आपको उत्तर देना है। अब पैसेज क्या है बच्चे आपका, इस सेट में कौन सा पैसेज आया है ध्यान से देखिए, Good deeds may be done by anyone in any walk of life. तो भैया यही पैसेज है, यहाँ पर थोड़ा सा क्लियरिटी हो सकता हो आपको ना दिखती, इसलिए हमने इस पैसेज को टाइपिंग कर लिए हुए हैं। अब टाइपिंग में इसमें आपको ध्यान से समझाते हैं कि क्या इस पैसेज में है। तो पहले पैसे हम लोग इस पैसेज का देखिए, छोटा सा पैसेज है, छोटा सा एकदम जो है छह लाइन का, छह सात लाइन का छोटा सा पैसेज है। आप लोग जो बहुत अनसीन पैसेज से डरते हो तो भैया जो है ये छह सात आठ लाइन का आपका पैसेज है। पहले हम लोग इस पैसेज का हिंदी अर्थ देख लेते हैं, उसके बाद आपका इसके क्वेश्चन आंसर की तरफ आगे बढ़ेंगे। और जल्दी से प्यारे सभी प्यारे वीडियो को लाइक कर दें, लाइक करने में आप लोग बिल्कुल कमी ना करें, जल्दी से सभी बच्चे लाइक कर दें। फिर इसके बाद हम लोग इसका हिंदी अर्थ देखते हैं। देखिए इसका हिंदी अर्थ क्या होगा, गुड डीड्स, गुड मीन्स हो जाएगा अच्छा, डीड्स मीन्स हो जाएगा कार्य, अच्छी कार्य मे बी डन मीन्स किए जा सकते हैं, डन मीन्स होता है करना, मीन्स अच्छे कार्य किए जा सकते हैं, बाय एनी वन मीन्स किसी के भी द्वारा, अच्छे कार्य किसी के भी द्वारा किए जा सकते हैं। In any walk of life, any means हो जाएगा किसी, वॉक ऑफ लाइफ मीन्स होता है व्यवसाय, मतलब किसी भी व्यवसाय में, मीन्स अच्छी कार्य किसी भी व्यक्ति के द्वारा किसी भी व्यवसाय में किया जा सकता है। वॉक ऑफ लाइफ मीन्स होता है व्यवसाय होता है या पेशा होता है, मतलब जो है अच्छे कार्य किसी भी व्यक्ति के द्वारा किसी भी पेशे या फिर व्यवसाय में किए जा सकते हैं। अब आगे देखिए, अब यहाँ पर प्यारे हमने देखिए नीचे लाइन खींच दिए हैं, लाइन इसलिए खींच दिए हैं क्योंकि एक किसी प्रश्न का उत्तर है, तो इसलिए हमने लाइन खींच दिए हुए हैं। आपको जब प्रश्न का उत्तर जो है समझाएँगे तब आपके लिए आसानी हो जाएगी, इसलिए हमने लाइन खींचे हुए हैं। अब आगे देखिए, by the soldiers in the battlefield, मतलब सैनिकों के द्वारा जो है युद्ध के मैदान में अच्छे कार्य किए जा सकते हैं, यही आपका हो जाएगा। By the soldier, soldier means हो जाएगा सैनिक, इन बैटल, बैटल मीन्स होता है युद्ध, फील्ड मीन्स हो जाएगा मैदान, मतलब सैनिकों के द्वारा युद्ध के मैदान में अच्छे कार्य किए जा सकते हैं। बाय the women, स्त्रियों के द्वारा, इन दी होम मीन्स घर में अच्छे कार्य किए जा सकते हैं, स्त्रियों के द्वारा घर में अच्छे कार्य किए जा सकते हैं। और ये बात आप अनुभव भी करते होंगे, आपकी जो मम्मी होंगी या सिस्टर होंगी जो भी होंगी, वो जो है कितना बढ़िया से जो है पूरे घर को मैनेज की हुई होती हैं, सबकी बातों को सुन करके कितने अच्छे से मैनेज की हुई होती हैं। तो बताओ अच्छा कार्य कर रही हैं कि नहीं कर रही हैं, ठीक है। तो वही चीज़ इसमें है कि by the women in the home means जो है स्त्रियों के द्वारा जो है घर में भी अच्छे कार्य किए जा सकते हैं। हालाँकि कुछ स्त्री लोग बहुत ही चांचड़ होती हैं, ठीक है, कुलई नहीं होती हैं, अच्छी नहीं होती, नब्बे परसेंट तो अच्छी होती हैं, लेकिन दस परसेंट तो चांचड़ ऐसी होती हैं, पूरा घरवा को नरक कर देती हैं, नरक बना देती हैं। तो भैया समझ जाना। आगे देखिए, the nurse in the hospital, और जो है नर्स हॉस्पिटल में अच्छे कार्य कर सकती हैं।
दी बॉय एट स्कूल, लड़के स्कूल में अच्छे कार्य कर सकते हैं। आर दी इन्वेंटर या फिर आविष्कारक इन दी लेबोरेटरी मीन्स प्रयोगशाला में अच्छा कार्य कर सकता है। तो ये आपका हो गया। आगे देखिए, सच परफॉर्मेंस है, ऐसा प्रदर्शन, सच परफॉर्मेंस में हो जाएगा ऐसा प्रदर्शन, लाइन नीचे खींची हुई है, ये भी किसी प्रश्न का उत्तर है, तो इसलिए यहाँ से ध्यान से अर्थ देखना। सच परफॉर्मेंस ऐसा प्रदर्शन, इज दी हैप्पीनेस मीन्स इससे जो है ऐसे प्रदर्शन से प्रसन्नता मिलती है, मतलब ऐसा प्रदर्शन प्रसन्नता की तो, की तरफ आपको लेके जाता है। तो यह सच परफॉर्मेंस ऐसा प्रदर्शन, मतलब आप अगर अच्छे कार्य कर रहे हो, इज दी हैप्पीनेस, इससे आपको प्रसन्नता मिलती है, बोथ मीन्स दोनों को मिलती है, ऑफ दी डूअर मीन्स कार्य करने वाले को भी मिलती है, एंड ऑफ दोज और उसको भी मिलती है, for whom it is done जिसके लिए कार्य किया जाता है। मतलब दोनों को प्रसन्नता मिलती है, जो अच्छी कार्य करता है उसको भी खुशी मिलती है और जिसके लिए अच्छा कार्य किया गया होता है उसको भी खुशी मिलती है। तो यहाँ पर वही है कि सच परफॉर्मेंस ऐसे प्रदर्शन से इज दी हैप्पीनेस मीन्स खुशी प्राप्त होती है, both of the doer means दोनों को, कार्य करने वाले को भी, and of those for whom it is done और उसको भी जो है जिसके लिए यह कार्य किया जाता है, दोनों को प्रसन्नता मिलती है। आगे देखिए, the memory of good deed, memory means हो जाएगी स्मृति, ऑफ गुड डीड मीन्स अच्छे कार्य की, अच्छे कार्य की स्मृति या फिर यादें। इंस्पायर्स मीन्स प्रेरित करती हैं, अदर्स मीन्स दूसरों को, मीन्स अच्छे कार्य की स्मृतियां दूसरों को प्रेरित करती हैं, to to, to do likewise means वैसे ही करने के लिए, वैसे ही करने के लिए, with their fellow man means अपने साथी व्यक्ति की जो है तरह, अपने जो है साथी व्यक्ति की तरह ही जो है वैसे ही कार्य करने के लिए क्या करती हैं, प्रेरित करती हैं। क्या चीज़ प्रेरित करती हैं? अच्छी जो है, अच्छी जो है कार्य की स्मृतियां। तो भैया ये हो गया आपका इस छोटे से जो है अनसीन पैसेज का हिंदी अर्थ हो गया, जो आपका यूपी बोर्ड 2022 के एएम सेट में आया हुआ अनसीन पैसेज था। तो भैया उम्मीद करते हैं आप इसका हिंदी अर्थ समझ गए होंगे। तो अब इसके प्रश्न उत्तर की तरफ हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं कैसे आपके बोर्ड परीक्षा में प्रश्न आए हुए थे। जल्दी से प्यारे वीडियो को लाइक कर दें, सभी प्यारे वीडियो को लाइक कर दें। आप लोग लाइक में अगर कटौती करोगे ना तो भैया समझ जाना कि हमको जो है मोटिवेशन नहीं मिलेगा, तो जो है थोड़ा सा स्लो कर देंगे पढ़ाना, आपको जो है स्लो कर देंगे तो दिक्कत हो जाएगी। तो इसलिए भैया मोटिवेशन बनाए रखना, खूब लाइक दबा देना और वीडियो को शेयर भी हर बच्चा तक कर देना। दसवीं के सभी बच्चे जुड़ जाने चाहिए, ठीक है। अब भैया ये हो गया। अब देखिए इसके आधार पर क्वेश्चंस कैसे बने हुए हैं, ध्यान से देखिए। आपका पहला प्रश्न कैसे बना हुआ था, Where does the performance, where does the performance of good deed lead to means लेकर जाता है, लीड टू मीन्स होता है लेकर के जाना, मतलब अच्छी कार्य का प्रदर्शन कहाँ को लेके जाता है, तो वही हो जाएगा वेयर डज दी परफॉर्मेंस, कहाँ प्रदर्शन, आप गुड डीड मीन्स अच्छे कार्य का, लीड टू मीन्स लेकर के जाता है, अच्छे कार्य का प्रदर्शन कहाँ को लेकर के जाता है, तो भैया प्रसन्नता की तरफ लेके जाता है ना, खुशी की तरफ लेकर के जाता है ना। यहाँ पर देखिए आपका जो सेकंड जो है, अ, नीचे एकदम जो है, अ, नीचे लाइन जो खींची हुई है, ध्यान से देखिए, such performance is the happiness, ऐसे कार्य से जो है हमें प्रसन्नता मिलती है ना, यही बताए थे ना। तो ऐसे कार्य से हमें प्रसन्नता मिलती है, अर्थात इस ये कार्य कहाँ पर क-, किस तरफ लेके जाते हैं, प्रसन्नता की तरफ लेके जाते हैं। तो वही देखिए हम इस प्रश्न के उत्तर में लिखे होंगे, ध्यान से देखिए हमने सेम वही लाइन को उतार दी हुई, कोई कुछ नहीं परिवर्तन किए, जो है केवल कुछ शब्दों का परिवर्तन करके उसके बाद सेम हुबहू लाइन उतार दी हुई है। कैसे लिखे हुए हैं, the performance of good deeds means अच्छे कार्य का प्रदर्शन, लीड्स टू लेकर के जाता है, हैप्पीनेस मीन्स खुशी की तरफ लेके जाता है, आप बोथ मीन्स दोनों की, दी डूअर मीन्स कार्य करने वाले की भी खुश, अ, मीन्स अच्छे कार्य करने वाले को भी खुशी मिलती है, and of those for whom it is done, और जिसके लिए अच्छा कार्य किया जाता है उसको भी प्र-, प्रसन्नता मिलती है, खुशी मिलती है। तो ये हो गया आपका पहले प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया। जितना यहाँ पर लिखा गया था हमने कुछ वर्ड को जोड़ करके सेम हूबहू ऐसे उतार दिए हुए हैं, ठीक है। ये आपका पहले प्रश्न का उत्तर हो गया। और ये कितने नंबर का था, दो नंबर का था। दो नंबर का देखिए एकदम हलवा सा प्रश्न था, उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे, ठीक है। अब आगे देखिए आपका जो है दूसरा प्रश्न, यहाँ से ध्यान से देखिए, what does the memory of good deed do, what does the memory, क्या स्मृतियाँ आप गुड डीड मीन्स अच्छे कार्य की do means करती हैं, मतलब अच्छे कार्य की स्मृतियाँ क्या करती हैं, तो भैया अच्छे कार्य की स्मृतियाँ जो है प्रेरित करती हैं अच्छा कार्य करने के लिए ना, दूसरों को भी अच्छा कार्य करने के लिए प्रेरित करती है ना। यही आपका लास्ट में देखिए लिखा गया है, the memory of good deed inspires means प्रेरित करती हैं, अदर्स मीन्स दूसरों को, to do like, likewise means वैसे ही करने के लिए, with their fellow man means अपने साथी व्यक्ति के द्वारा, अपने साथी व्यक्ति के द्वारा वैसे ही कार्य करने के लिए प्रेरित करती हैं। अब यही सेम लाइन हम क्या कर लेंगे, उतार लेंगे, एकदम हुबहू लास्ट की दो लाइन उतार लेंगे। अब देखिए वैसे ही हमने उतारी हुई है, क्या उतारी हुई है, the memory of a good deed means अच्छे कार्य की स्मृतियां इंस्पायर्स मीन्स प्रेरित करती हैं, अदर्स मीन्स दूसरों को, to do like, likewise, likewise means होता है वैसे भी, वैसे ही, वैसे ही कार्य करने के लिए प्रेरित करती हैं, with their fellow man means जो है उस जो है, अ, सहपाठी या सहकर्मी या फिर साथी व्यक्ति के साथ जो है। ये भैया आपका जो है दूसरे प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया, और सटीक उत्तर में हमने केवल जो है लास्ट की दो लाइन को उतार दिए हुए हैं, ठीक है। तो ये आपका दूसरे प्रश्न का उत्तर हो गया, दो नंबर का आपका ए बी था, दो नंबर आपका यहाँ से भी कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पर देखिए आपका तीसरा प्रश्न प्याचे, ये आपकी बोर्ड परीक्षा में नहीं दिए हुए थे। इस प्रश्न को हमने स्वयं से क्रिएट किए हुए हैं। क्यों क्रिएट किए, क्रिएट किए हुए हैं, इसके पीछे रीजन आपको बता देते हैं। प्यारे बच्चों, जो पिछले सेशन का 2022 का बोर्ड परीक्षा हुआ था, उस बोर्ड परीक्षा में अनसीन पैसेज आपका दो अनसीन पैसेज नहीं आ रहा था, एक ही अनसीन पैसेज आ रहा था और वो अनसीन पैसेज आपका 10 नंबर का था। 10 नंबर में आपका जो है चार प्रश्न पूछे जाते थे। चार प्रश्न में दो आपके जो है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन होते थे और जो है दो प्रश्न आपका वोकैब बेस होता था। तो इसलिए दो प्रश्न वोकैब बेस, अब जो है दो प्रश्न को कम करके एक प्रश्न वोकैब बेस कर दिया गया है। तो इसलिए हमने एक वोकैब बेस प्रश्न को वहां से छांट दिया जो आपकी बोर्ड परीक्षा में आया था 2022 के। हमने एक जो है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन को अपनी में से ऐड कर दिए, क्योंकि हमें आपको नए पैटर्न के आधार पर लेकर के चलना था, तो इसलिए एक प्रश्न हमने और ऐड किए हुए हैं। प्रश्न क्या ऐड किए हुए हैं, ध्यान से देखना। Who may, who may do good deeds, कौन अच्छे कार्य को कर सकता है। Who may do, कौन कर सकता है, गुड डीड्स मीन्स अच्छे कार्य को। तो भैया अच्छे कार्य को कौन कर सकता है, एनीवन दिया हुआ था ना शुरुआत की ही लाइन में, देखिए आपका दिया हुआ है ना, क्या दिया हुआ है, good deeds may be done by anyone, means अच्छे कार्य किसी के भी द्वारा किए जा सकते हैं ना। शुरुआत की पहली लाइन में दिया हुआ है ना। तो भैया इसे हम तीसरे प्रश्न के उत्तर में क्या लिख देंगे, good deeds may be done, अच्छे कार्य किए जा सकते हैं बाय एनीवन मीन्स किसी के भी द्वारा, मीन्स अच्छे कार्य किसी के भी द्वारा किए जा सकते हैं। ये आपका तीसरे प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया, दो नंबर यहां से भी आपका पक्का हो गया। और प्यारे इसी तरह से आपकी बोर्ड परीक्षा में एक लाइन का उत्तर आपको लिखना होगा। ये तो जो आपको दो तीन लाइन का उत्तर दिख रहा है ना, ये पिछले सेशन का प्रश्न आया था इसलिए दो तीन लाइन हो गया, नहीं तो आपको इसी तरह से सीधे सटीक एक लाइन का उत्तर मिलेगा। इस सेशन में एक लाइन का उत्तर सीधे सटीक ढंग से ऐसे मिलेगा। आप लोग जो है बिल्कुल ये तो जो है समझ जाना कि दस अनसीन पैसेज जो करा रहे हैं ना, ये टफ लेवल का करा रहे हैं, आपको इससे भी एकदम इजी अनसीन पैसेज मिलने वाला है। क्योंकि जब भी नया पैटर्न आता है तो जो भी अनसीन पैसेज आते हैं बहुत एकदम हलवा अनसीन पैसेज आएंगे। तो इसलिए आप लोग बिल्कुल जब टेंशन ना लेंगे, बस क्लास को, सभी क्लास को ध्यान से अटेंड करते रहेंगे, आपको जो है पूरा अनसीन पैसेज ही दस नंबर का एकदम आसान लगने लगेगा। जो कुछ बच्चों के दिमाग में डर बैठा हुआ है कि सर अनसीन पैसेज मतलब पहाड़ हो गया, तो भैया डर निकल जाएगा। आप देखिए चौथा प्रश्न क्या है, यहाँ पर ध्यान से देखिए। चौथा प्रश्न है find out a word means ऐसे शब्द को खोजिए इन दी पैसेज मीन्स इस पैसेज में, which is opposite जो विपरीत है ऑफ सैडनेस मीन्स उदासी का। इस पैसेज में ऐसे शब्द को तलाशिए, खोजिए जो सैडनेस मीन्स उदासी का क्या है, विपरीत है, विपरीत है। तो भैया सैडनेस मीन्स होता है दुखी, उदासी। अब एक वर्ड इसमें हैप्पीनेस दिया हुआ है ना, यहाँ पर ध्यान से देखिए, performance is the happiness means प्रसन्नता मिलती है, सैडनेस मीन्स उदासी, हैप्पीनेस मीन्स खुशी हो जाएगी। तो भैया हम क्या लिख देंगे, सीधे जो है ये हैप्पीनेस लिख देंगे। एक नंबर का प्रश्न आपका है, यही वोकैब बेस है, मतलब वर्ड मीनिंग के आधार पर प्रश्न बना हुआ है। तो भैया जो है इस जो है सैडनेस का क्या हो जाएगा, इस सैडनेस का अपोजिट वर्ड क्या हो जाएगा, हैप्पीनेस। और ये हैप्पीनेस आपका इसी पैसेज में प्रयोग भी किया गया है। तो जो प्रयोग किया गया, क्योंकि इसमें दिए हुए हैं वही होना चाहिए जो, जो है प्रयोग किया गया है इस पैसेज में, तो हैप्पीनेस प्रयोग किया गया था, हमने सीधे हैप्पीनेस लिख दिया। चौथा प्रश्न का उत्तर कंप्लीट हो गया, एक नंबर यहाँ से भी आपका पक्का हो गया। तीन नंबर जो है, तीन प्रश्न मतलब छह नंबर वहां से पक्का हुए, एक नंबर यहाँ से, सात नंबर का आपका काम हो गया। सात नंबर का आपका काम हो गया। प्यारे, उम्मीद करते हैं आज का ये पैसेज आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा, कहीं पर भी कोई दिक्कत नहीं हुई होगी, ऐसा आपसे उम्मीद करते हैं। और आपको लगा होगा कि नहीं अब टफ नहीं है, और टफ आपको लगेगा भी नहीं प्यारे, बस आप नियमित ढंग से क्लास को अटेंड करते चलिए। ये आज की क्लास हो गई, अब क्लास की यहीं पर समाप्ति करेंगे। जो बच्चे चैनल पे पहली बार आए थे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे, और क्लास टेंथ के हर एक बच्चे तक, खास करके जो बच्चे बोर्ड परीक्षा देने वाले हैं, उन हर एक बच्चे तक आप वीडियो को शेयर कर देंगे। प्यारे, ये आपकी पेड क्लास को जो है यूट्यूब पे फ्री कर दिया गया है, समझ जाइए। तो इसलिए समझ जाइए कि इस क्लास की अहमियत क्या है, आप लोग बिल्कुल लापरवाही नहीं करेंगे, ठीक है। और जो बच्चे अभी तक, और हाँ, अब पेड क्लास के बच्चे जा सकते हैं, जितने बच्चे पेड क्लास के हैं अब जा सकते हैं। जो बच्चे पेड क्लास के नहीं हैं और पेड क्लास के बच्चे जो है परेशान ना होना, दो मिनट बाद जैसे क्लास समाप्त होती है उसके दो मिनट बाद आपको इसका पीडीएफ अपने आपको अपनी पेड क्लास के ग्रुप में प्रोवाइड कर दिया जाएगा, तो इसलिए आप लोग पीडीएफ के लिए बिल्कुल परेशान नहीं होंगे। अब जो है केवल यूट्यूब के बच्चों के लिए जो है बता देते हैं कि पेड क्लास में एडमिशन जो है कैसे लेंगे, क्या-क्या चीज़ें मिलेंगी, फीस कितनी है। तो प्याची यहाँ पर लिखा गया है कि आपका पेड क्लास की फैसिलिटीज़ लिखी गई हैं कि पेड क्लास में आपको क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो प्याचे आपका पेड क्लास में इंग्लिश का कंप्लीट सिलेबस कराया जाएगा, मतलब फर्स्ट पेपर प्लस ग्रामर पूरी तरह से कंप्लीट कराया जाएगा। और जो है जिसमें आपका फर्स्ट पेपर कंप्लीट हो चुका है, ग्रामर की क्लास शुरू हो चुकी है, ये भी जो है आपकी जल्दी ही कंप्लीट हो जाएगी। आपको पूरा क्लास का पीडीएफ प्रोवाइड किया जाएगा, डाउट्स क्लासेस आपकी चलेंगी, टेस्ट आपका वीकली और मंथली होगा, और आगे आने वाले सेशन में, आने वाले समय में आपके टेस्ट की संख्या बढ़ने वाली भी है। मॉडल पेपर कराया जाएगा, मीन्स आपके बोर्ड परीक्षा में कैसे क्वेश्चन पेपर आएगा, पूरा प्रैक्टिस आपको मॉडल पेपर के रूप में करा दिया जाएगा। और सबसे बड़ी बात, आपको पेड क्लास के ग्रुप में रिवीजन सीरीज देखने को मिलेगी। ये वो रिवीजन सीरीज है जिससे हमने पिछले सत्र में हंड्रेड परसेंट पेपर को मैच कराए हुए थे। और इस पेड क्लास का टारगेट है आपको इंग्लिश में हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड मार्क्स के लिए पूरी तरह से तैयार करना। और फीस जो है दस से इकतीस दिसंबर के बीच में आपका ऑफर चल रहा है। इस बीच में आपकी फीस चार सौ निन्यानवे से घटा करके तीन सौ निन्यानवे रुपये कर दी गई है। तो मतलब इस समय आपको तीन सौ निन्यानवे रुपये केवल पे करने हैं। और पेमेंट आप कैसे करोगे, ध्यान से समझना।
आप गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, भीम ऐप, इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके आप पेमेंट कर सकते हैं। और अगर आप इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके पेमेंट कर रहे हैं तो यहाँ पर जो आपको नंबर दिया गया है seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, इसी नंबर पर आपको पेमेंट करने हैं। अगर आप इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके पेमेंट कर रहे हैं, या फिर आपको यहाँ पर एक बैंक डिटेल दिया गया है, आप इस बैंक डिटेल का भी प्रयोग करके पेमेंट कर सकते हैं, या फिर आपको यहाँ पर कुछ क्यूआर कोड दिए गए हैं, आप इन क्यूआर कोड को स्कैन करके भी पेमेंट कर सकते हैं। और पेमेंट करने के बाद आपको पेमेंट का स्क्रीनशॉट लेना है। उस स्क्रीनशॉट को आपको इसी number seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, इसी नंबर पर स्क्रीनशॉट को व्हाट्सएप कर देने हैं। व्हाट्सएप करने के बाद आपको एक फॉर्म भेजा जाएगा, उस फॉर्म को आपको फिलअप करने होंगे। फॉर्म को फिलअप करने के बाद आपको 24 घंटे के अंदर ही पेड क्लास के ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। बाकी प्यारे अगर किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत पेमेंट की रिगार्डिंग आ रही है तो आप इसी नंबर पर चौबीसों घंटा कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, आपकी कॉल और व्हाट्सएप का रिप्लाई किया जाएगा। तो भैया ये पूरा एडमिशन प्रोसेस हो गया, उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा, कहीं कोई कंफ्यूजन अब नहीं होगी। तो प्यारे अब क्लास की समाप्ति करेंगे। जो बच्चे चैनल पे पहली बार आए थे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और क्लास नाइन टेंथ के हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर कर देंगे, खास करके क्लास ट्वेल्थ के हर एक बच्चे तक वीडियो को पहुंचा देंगे। और कुछ बेहतरीन लाइनों के साथ क्लास की समाप्ति करेंगे। जीत की उम्मीद रखने वाले लोग कभी बहाने नहीं बनाते हैं, तो इसलिए प्यारे अब आपका उस समय चला गया कि आप बहाना बनाओ कि नहीं पढ़ने का मन नहीं है, ये है वो है दिक्कत, अब बहाना कोई नहीं चलेगा। आपकी बोर्ड परीक्षा परीक्षा नज़दीक आ रही है, अब आपको दिन रात एक करके जो है ईमानदारी से मेहनत करनी होगी। ये सभी बच्चों से उम्मीद करते हैं और इन्हीं उम्मीदों के साथ सेशन की समाप्ति करते हैं। मिलते हैं अगली क्लास में दूसरे अनसीन पैसेज के साथ। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें। लव you all प्यारे बच्चों।